आप देख रहे हैं MNS News, सच ज़रूरी है नमस्कार मैंक सब इतन सारी और आप देख रहे हैं MNS News अगर आप सबी का गुड मॉर्निंग सुपर फास में जहां आप देखेंगे सुबा की कुछ खास और कुछ हल्की फल्की खबरे तो आईए शुरू करते हैं रोहित शेटी ने खास अंदाज में अजय की दीब बढ़ाई लिखा एक आदमी तीन नेशनल एवार्ट मुबाराख हो अजय देवगन अरसटवे नेशनल फिल्म एवार्ट की शुकरवार 22 जुलाई को घोशना की गई इसमें अजय देवगन को ताना जी दा एन संग वार्यर के लिए बेस्ट एक्टर का एवार्ट मिला फैंस से लेका सिलेप्स तक अजय को तीसरे बाल नेशनल एवार्ट जीतने की बढ़ाई दे रहे हैं वहीं उनके खास दोस्त रोहित शेटी ने भी उनको गले लगाते हुए एक फोटो शेयर की और अपने दोस्त को खास अंदाज में बढ़ाई दी है रोहित ने पोस्ट में लिखा कि फिल्म जक दी लेजेंड और भक्त सिंग और अब ताना जी तीन नेशनल एवार्ट एक आदमी मुबारक हो अजय देवगत वहीं हाल ही में अजय की पतनी काजोल ने भी ताना जी की शूटिंग के समय एक फोटो शेयर की थी जिसमें अजय और काजोल अपने रोल के गेट अप में दिखाई दे रहे हैं काजोर ने इस फोटो को शेयर करते हुए लिखा था टीम ताना जी ने तीन नेशनल एवार्ड ठीते ये खुशी और गर्व से भरा हुआ पल है बेस्ट एक्टर अजय देवगन एंटरनेट करने वाली बेस्ट पॉपिलर फिल्म और बेस्ट कॉस्ट्यूम नीचे के वरवे अजय देवगन की ये फिल्म तीन सार पहले रिलीज हुई थी ये फिल्म उनके लिए बहुत खास थी क्योंकि ये उनकी करियर की सोवी फिल्म थी फिल्म में अजे ने बहादूर सुबिदार तारण जी मलूसरे का किरदार नी भाया था जो मराठा सामराज को फिल से हासिल करने के लिए क्रूर मुगल सरदार उदैभान सिंग राठोर सेफ अली खान के खिलाब ख़ड़ा होता है बता दे इस फिल्म ने धाई सो करोड से ज्यादा की कमाई की थी सनजर सिंग राजसबह से सस्पेंड आप सांसद ने संदन में नारे बाजी की पेपर पाड़े इस सत्र में अब तक 24 सांसदों पर कारवई आम आदमी पार्टी के राजसबा सांसद संजे सिंग को बद्वार को राजसबा से सस्पेंड कर दिया गया उन पर सदन में नारे बाजी करते हुए टिप्टी चेयर्मेन हरीवण्ष के आसम की और पेपर फिकनी का आरोप है उन्हें एक हपते के लिए सदन से निलंबित किया गया है इससे पहले मौनसून सत्र के साथवे दिन मंगलवार को विपक्ष ने जीस्टी और महंगाई पर हंगामा किया था इसके बाद राजसबा से विपक्ष के उन्नीस सांसदों को एक हकते के लिए सस्पेंड कर दिया गया हंगामी के चलते राजसबा की कारवाई पहले एक घंटे और फिर दिन बर के लिए स्थगीत करनी पड़ी लोकसबा में सुमवार को भारी हंगामे के बीच स्पीकर ओम बिर्ला ने कॉंग्रेस के चास सदिस्ट्यों को निलंबित कर दिया था जियोदी मनी, मानी, कम, टैगोर, टी एन, प्रतापन और रामसिया हरिदास को पूरे सत्र के लिए निलंबित किया गया है दरसल लोकसबा में विपक्ष ने महंगाई और JST पर जम कर हंगामा किया कारवाई शुरू होने के कुछ देर बाद ही विपक्षी नेताओं ने नारे बाजी शुरू कर दी स्पीकर ओम बिर्ला ने विपक्षी सदिस्टों से कारवाई चलने देने की अपील की लेकिन उन्हें JST के खिलाव नारे बाजी और तक्हिया दिखना जारी रखा इसके बाद स्पीकर ने चास सांसदों को निलंबित कर दिया था टीमसी सांसदों ने संसद के पास विरोध प्रदेशन किया है गौगारो और खासी जन जाती को समविधान की आठवी अनुसूची में शामिल करने की मांग की है टीमसी सांसद सुधी बंधो पाध्याय ने कहा कि हम समविधान की आठवी अनुसूची में गारो और खासी को शामिल करने की मांग कर रहे हैं मैं आज शुन्यकार में इस मुद्द को संसद में उठाने जा रहा हूं अमेरिका में आया पोलियोका केस बीमारी के खात्मे के एलान के 10 साल बाद न्यूआर्क में 20 साल के युवक में मिला वायरस अमेरिका की न्यूआर्क में पोलियोका एक मरीज मिला है यहां रॉकलेंड काउंटी में रहने वाले 20 साल के एक यूवक में पोरियो का वाइरस मिला है सानिय स्वासत अधिकारियों ने उसकी जाच के बाद गुरुवार को इसकी जान करी दी है दरसल 10 साल पहले अमेरिका को पोरियो मुक्त गोशित किया गया था उसके बाद यह पहला केस मिला है 20 साल के इस व्यक्ति को जून में अस्पताल में भरती कराया गया था दिवाशिंटन पोस्ट की रिपोर्ट के अनुसार यूवक की करीब एक महीने तक कई प्रकार की जाचे की गई रोगी को छुट्टी भी दी गई है और वो अपनी पत्नी और बच्चों के साथ घर जा रहा है व्यक्ति खड़े होने में समक्ष है लेकिन उसे चलने में कटिनाई हो रही है दी वाशिंटन पोस्ट के अनुसार एक स्वास्ट अधिकारी ने इसकी जानगरी देते बताया कि पोलियो एक वाइरल बिमारी है जो तंत्री का तंत्र को प्रभावेत कर सकती है जिससे मासपेशियों में कमजोरी हो सकती है और कुछ मामलों में मौद भी हो सकती है स्वास्ट विपाग द्वारा जारी प्रेस विग्यापिक में कहा गया कि पचरनव पतीशत लोगों में पोलियो का कोई लक्षन नहीं है फिर भी वे वाइरल पैला सकते है काउंट स्वास्ट आयुक्त डॉक्टर पोट्रेसिया श्रॉल बें स्टूपट ने कहा कि हम स्थिती की बारी की सेग निगरानी कर रहे हैं हम नियू यॉर्क राज्य स्वास्ट विबाग रोग नियंतरन और रोग थाम केंद्रों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं आज की सुपरफास्ट खबर को यही विराम देते हैं कल फिर मिलेंगे इसी जगा इसी समय तब तक के लिए देखते रहे हैं MNS News Live क्योंकि सच जरूरी है नमस्कार